हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग, कैसे चल रही सबकी पढ़ाई? एकदम बढ़िया। सो, स्वागत है आपका अपने प्यारे से चैनल में, खूबसूरत से चैनल में, jrtutorials में। ओके, और आप सबको पता है कि भाई मेरा नाम क्या है, मेरा नाम है संजीव पांडे और हम लोग यहाँ पे क्या पढ़ते हैं, हम लोग यहाँ पे पढ़ते हैं साइंस। ओके, सो जैसा कि आपको पता है we have started the science का हम लोग ने लेंस वाला पार्ट स्टार्ट कर दिया था, उस पे ऑलरेडी दो वीडियोस अवेलेबल हैं। अगर अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो जाओ देखो, बहुत बेहतरीन वीडियो है और बहुत बेहतरीन तरीके से वहां पे कंसेप्ट क्लियर गया है। ओके, क्लियर हुआ हुआ है, आ, मतलब क्लियर किया गया है। ओके, चलो, सो आज हम लोग क्या बात करने वाले हैं, आज हम लोग बात करने वाले हैं आईज की। ओके, मतलब बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है एक ह्यूमन बॉडी का। ओके, ऑलरेडी तुम लोगों ने कहीं ना कहीं बायोलॉजी में ये चीजें पढ़ी होंगी। ओके, बट हम लोग इसके पीछे क्या फिजिक्स है वो यहाँ पे हम लोग देखने वाले हैं, वो चीजें हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। इसके क्या डिफेक्ट होते हैं वो चीज हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। ओके, सो बुक, पेन, खाने पीने का जो भी सामान है सारा चीज लेके आ जाओ, क्योंकि स्टार्ट करने वाले हैं हम लोग आज का वीडियो। ओके, सो आज हम लोग बात करेंगे ह्यूमन आई के बारे में। ओके, तो देखो बहुत भद्दा सा डायग्राम मैंने बनाया है क्योंकि मेरा डायग्राम उतना ज्यादा अच्छा नहीं है, तो तुम लोग एडजस्ट कर सकते हो। ओके, सो अगर हम लोग देखने जाए तो ये पूरा आई स्ट्रक्चर है और आई स्ट्रक्चर अगर तुम लोग देखने जाओ तो स्फेरिकल शेप का होता है और लगभग 2.4 2.5 सेंटीमीटर के पास होता है। ओके, ये बेसिक एक जनरल नॉलेज पे तुम लोग याद सकते हो कि आई का जो डायमीटर होता है वो लगभग 2.4 से 2.5 सेंटीमीटर तक होता है। ओके, लगभग उतना ही होता है। तो आई में क्या-क्या इंपॉर्टेंट है, क्या-क्या चीजें हैं जो फंक्शनिंग करती हैं, कैसे इमेज फॉर्मेशन होता है, वो सारा चीज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। Okay, so let us start. ये एक ह्यूमन आई स्ट्रक्चर दिख रहा है तुम लोग को। सो ये जो आगे वाला लेयर है ना, सबसे आगे वाला layer, that layer is called as, उसको हम लोग बोलते हैं कॉर्निया। क्या बोलते हैं? कॉर्निया, जहां से लाइट एंटर होती है। वो क्या होती है? यहां से लाइट एंटर होती है, कहां से? कॉर्निया। अब जस्ट कॉर्निया के पीछे क्या होता है, तुम्हारा जो ब्लैकिश कलर का देखो ये शेड होता है, अलग-अलग कलर का होता है, किसी का ब्लैक होता है, किसी का ब्राउन होता है, किसी का ब्लू होता है, that depend person to person. Okay, so वो जो पार्ट है ना, that is called iris. ये जो पार्ट दिख रहा है ये, ये तुम्हारा आइरिस है, ये वाला ये पार्ट है तुम्हारा आइरिस। यहां से लाइट एंटर करती है, यहां से लाइट क्या करती है, एंटर करती है। अब यहां से जब लाइट एंटर कर रही है ना, तो यहां पे एक छोटा सा ब्लैक कलर का देखो काला कलर होगा। ओके, अगर तुम लोग देखोगे ब्लैक कलर यहां पे प्रेजेंट होगा ऐसा, और इसका जो डायामीटर है ना वो एडजस्ट होता रहता है, अपने से एडजस्ट होता रहता है। This is called, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं प्यूपिल। क्या बोलते हैं? प्यूपिल, जो थोड़ा बड़ा छोटा होते रहता है। क्या होता रहता है? थोड़ा बड़ा छोटा होता रहता है। This is nothing but a pupil. और उस प्यूपिल के पीछे होता है तुम्हारा लेंस। और हम लोग कौन सा लेंस, हमारी आंखों में कौन सा लेंस होता है? हमारी आंखों में लेंस होता है बाय कॉन्वेक्स लेंस। कौन सा लेंस होता है? Biconvex lens. और उस लेंस को कौन पकड़ के रखता है? That is ciliary muscles. Okay, ciliary muscles क्या होती हैं? उस लेंस को दोनों तरफ से पकड़ के रखती हैं। और जब लाइट यहां से एंटर होता है, तो लाइट जब यहां से एंटर करता है और एंटर करने के बाद वो गिरता है किस पे? रेटिना पे। यहां पे तुम्हारा रेटिना है जहां पे तुम्हारा इमेज फॉर्म होता है। तो इस जैसी ही यहां से लाइट एंटर हुई वो कहां पे जाएगी, वो जाएगी रेटिना के पास। अब यहां पे कॉन्वेक्स है तो कन्वर्ज करके रेटिना के पास भेजता है, बराबर। अब रेटिना के पास क्या होता है, बहुत सारे नर्व सिस्टम होते हैं, ओके, जिसको हम लोग ऑप्टिकल नर्व सिस्टम बोलते हैं। और वो ऑप्टिकल नर्व सिस्टम किससे कनेक्ट होते हैं, वो सारे के सारे ब्रेन से कनेक्ट होते हैं। तो जैसे ही इसके पास सिग्नल आता है वो सिग्नल किसके पास चला जाता है, वो सिग्नल चला जाता है ब्रेन के पास, और ब्रेन फटाक से उसको रेंडरिंग करता है, फंक्शनिंग करता है और हमको बताता है कि भाई हाँ ये चीज है। मतलब मान लो कि मैं इस बॉटल को ऑब्जर्व कर रहा हूं तो प्रोसेस कैसा है भाई, लाइट आएगी, लाइट इस बॉटल पे गिरेगी, इस बॉटल पे गिरने के बाद मेरी आंखों में जाएगी, मेरी आंखों में से रेटिना पे जाएगी, रेटिना से ब्रेन पे जाएगी, ब्रेन फंक्शनिंग करेगा और बताएगा कि ये बॉटल है। ओके, ब्रेन फंक्शनिंग करेगा और बताएगा ये बॉटल है, तो मेरे को समझ में आएगा अरे हाँ ये बॉटल है ऐसा। अब ये प्रोसेस बहुत फास्ट है ऐसा हम लोग देखने जाए तो, ऐसा है नहीं कि लाइट आया उस पर गिरा फिर मेरी आंखों में गया फिर मेरे ब्रेन के पास गया फिर मेरे को समझ में आया बॉटल है, ऐसा नहीं हुआ। बहुत फास्ट, मैंने देखा बॉटल, मैंने देखा मोबाइल, मैंने देखा कीपैड, मैंने देखा लैपटॉप, मैंने देखा स्क्रीन, मैंने देखा कैमरा, ओके सो तुमने देखा बोर्ड, तो ये सारा बहुत फास्ट प्रोसेस है, ओके बहुत फास्ट प्रोसेस है ये। अब बेसिकली क्या होता है, कुछ ऐसी आई होते हैं, ओके, कुछ ऐसा आई होता है जिसमें जो रेटिना पे इमेज फॉर्मेशन है ना, वो रेटिना पे इमेज फॉर्मेशन नहीं बन पाता है, ओके, या फिर वो रेटिना के पीछे बनता है या फिर वो रेटिना के आगे बनता है, ओके। तो उस डिफेक्ट को हम लोग क्या बोलते हैं, उस डिफेक्ट को हम लोग बोलते हैं मायोपिया और हाइपरमेट्रोपिया, जो कि हमको डिस्कस करना है, जो कि आज का सबसे मेन टॉपिक वही है, ओके, ज्यादा करके क्वेश्चंस उस टॉपिक में से पूछे जाते हैं, ओके। अगर हम लोग बात करें एक ह्यूमन आई की, तो ह्यूमन आई के लिए एक परफेक्ट जो डिस्टेंस होता है जहां पे ह्यूमन आई के बिना स्ट्रेस पे, मतलब उस आंखों पे बिना कोई स्ट्रेस लगे अगर वो किसी डिस्टेंस को एब्जॉर्ब कर सकता है, मतलब ऑब्जर्व कर सकता है, एक मिनिमम डिस्टेंस जो है that is a 25 centimetre which is called as DDV। तो ये एक 25 सेंटीमीटर का डिस्टेंस है, इसको हम लोग बोलते हैं DDV, that is distance of distinct vision. मतलब ये मिनिमम डिस्टेंस है, अगर इससे पास लाओगे तो तुमको तुम्हारी आंखों पे बहुत ज्यादा स्ट्रेस डालना पड़ेगा उस चीज को ऑब्जर्व करने के लिए, और अगर इससे दूर लेके जाओगे तो भी तुमको तुम्हारी आंखों पे स्ट्रेस डालना पड़ेगा उसको ऑब्जर्व करने के लिए, ओके। बट अगर तुम लोग 25 सेंटीमीटर पे हो तो लगभग विदाउट तुम्हारे आंख पे कोई स्ट्रेस दिए तुम लोग उस चीज को ऑब्जर्व कर सकते हो, ओके। क्लियर, बात समझ में आ गई। अब क्या होता है यहाँ पे देखो, यहाँ पे ये जो सिलरी मसल्स है और जो लेंस है ना, इसका बहुत बड़ा रोल है। देखो क्या होता है कि मान लो कि अगर ऑब्जेक्ट को बहुत बड़ा सा बहुत दूर का इमेज देखना है, क्या देखना है, बहुत दूर का इमेज देखना है, तो बहुत दूर का इमेज देखना है तो क्या होता है, सिलरी मसल्स क्या होती है, खींचती हैं, ओके। और ये जो मेरा लेंस है ना, वो लेंस थोड़ा सा लंबा हो जाता है, ऐसा हो जाता है लंबा।
ओके, पतला हो जाता है और लंबा हो जाता है। ओके, तो अब जो दूर से लाइट आ रही है वो क्या होगी, वो मेरी रेटिना पे फॉर्म होगी। अब मान लो मेरे को कोई पास का ऑब्जेक्ट देखना है, तो पास का ऑब्जेक्ट देखने के लिए क्या होता है, ये जो सिलरी मसल्स है ये थोड़ी सी रिलैक्स हो जाती है। क्या हो जाती है, रिलैक्स हो जाती है। जब सिलरी मसल्स रिलैक्स हो जाएंगी तो ये क्या हो जाएगा, ये थोड़ा सा बल्जी हो जाता है। जो लेंस क्या हो जाता है, लेंस थोड़ा सा बल्जी हो जाता है। और जब बल्जी हो जाता है तो मेरा जो पास का ऑब्जेक्ट है उसका जो लाइट है वो कहां पे फॉर्म होता है, वो रेटिना पे फॉर्म होता है। और उस तरह मुझे क्या होता है, वो इमेज दिखता है, वो ऑब्जेक्ट दिखता है। यस और नो? ओके, अब बात आती है कि भाई जब कभी भी ये रेटिना पे जो फॉर्म हो रहा है ना, ये नहीं हो, वही डिफेक्ट है। सबसे बड़ा प्रॉब्लम यही है कि रेटिना पे जो इमेज फॉर्म होना चाहिए था ना, वो एक्चुअल में हो नहीं रहा है। प्रॉब्लम वही हो जाती है कि रेटिना पे जो फॉर्म होना चाहिए था वो फॉर्म हो नहीं रहा है। ओके, सो वो क्या डिफेक्ट है, कैसे डिस्कस करना है, कैसे करेक्ट करना है, वो सारा चीज हम लोग यहां पे देखने वाले हैं। Okay, so let us start with the first defect. अगर हम लोग देखने जाए तो सबसे पहला है myopia. Okay, what is myopia? Myopia is also called as near sightedness. Okay, near sightedness मतलब क्या कि भाई उसको नियर का दिखता है। ओके, मायोपिया में क्या होता है कि भाई पास का हमको चीजें बहुत बेहतरीन तरीके से दिखती हैं। ओके, याद रखना, नियर, नियर साइडनेस का मतलब होता है नियर, नियर का मतलब है पास का दिखेगा। ओके, पास का दिखेगा। प्रॉब्लम कहां आता है? प्रॉब्लम आता है जब दूर का हो। ओके, मतलब दूर का इमेज मेरे को देखना है, डिस्टेंस इमेज मेरे को देखना है, तो वहां पे प्रॉब्लम आता है। क्या होता है कि भाई बहुत डिस्टेंस से जो इमेज आ रहा है, रेज आ रही है, जो लाइट आ रहा है वो यहां पे आ रहा है, यहां पे लेंस है, यस और नो, मेरा ये आई लेंस है मान लो। अब क्या होगा, यहां से आएगा, कॉन्ट्रैक्ट कन्वर्ज होगा, मैंने बताया ये बाय कन्वेक्स है, तो कन्वर्ज होगा और पहले ही बन जाएगा। मतलब बनना चाहिए था रेटिना पे, बनना चाहिए था रेटिना पे, बट यहां पे रेटिना पे बनता नहीं, ये मेरा रेटिना है, ओके, बट रेटिना पे बनता नहीं है, कहां बनता है, उसके पहले ही बन जाता है। ओके, रेटिना के पहले ही बन जाता है। अब ऑब्वियस है भाई, जो ऑप्टिकल नर्व्स है वो किसके पास है, वो तो रेटिना के पास है ना, तो सिग्नल ब्रेन को कौन भेजता है, रेटिना भेजता है। बट रेटिना तक तो वो लाइट पहुंच ही नहीं पा रही है। सिंस रेटिना तक वो लाइट नहीं पहुंच पा रही है तो ऑब्वियस है रेटिना को समझ में नहीं आएगा ना कि क्या ही इमेज है, ये सुनो, वो क्लियर नहीं होगा। तो यहां पे ये जो डिफेक्ट है, this defect is called as myopia. इसको हम लोग क्या बोलते हैं, मायोपिया। मायोपिया में क्या होता है भाई, जो दूर का ऑब्जेक्ट है वो नहीं दिखता। क्यों नहीं दिखता? क्योंकि वो रेटिना के पहले ही इमेज फॉर्मेशन कर लेता है, रेटिना के पहले ही सारे जो ये हैं रेज हैं वो इंटरसेक्ट हो जाते हैं। अब क्या होता है, अब इसको करेक्ट करना है, इसको कैसे करेक्ट करें, तो इसको करेक्ट करने के लिए हम लोग यूज करते हैं बाय कॉन्केव लेंस। क्या यूज करते हैं हम लोग, Biconcave lens. Okay, biconcave lens हम लोग यूज करते हैं। अब कॉन्केव लेंस में क्या होता है, देखो कॉन्केव लेंस बोले तो डाइवर्जिंग लेंस। अब मान लो बहुत दूर से रेज आ रहे हैं, अब बहुत दूर से रे आ जा रहे हैं, तो ये रे क्या करेंगे, ये रे रिफ्रैक्ट करते हैं, मतलब ये करते हैं, डाइवर्ज करते हैं, यस और नो, इसको डाइवर्जिंग लेंस भी बोला जाता है। तो ये डाइवर्ज करेंगे, बराबर। अब ये डाइवर्ज कर रहे हैं, अब डाइवर्ज करके कहां जाएंगे, ये लेंस पे जाएंगे। अब ये लेंस क्या है, ये तो कन्वर्जिंग लेंस है, ये तो कॉन्वेक्स लेंस है। तो कॉन्वेक्स लेंस क्या करेगा, वापस उसको कन्वर्ज कर देगा, और जब कन्वर्ज करेगा तो परफेक्ट रेटिना के ऊपर, परफेक्ट इमेज फॉर्मेशन कहां पे होगा, मतलब वो रेटिना के ऊपर इंटरसेक्ट करेंगे। अब जैसे ही वो रेटिना के ऊपर इंटरसेक्ट कर दिए तो इसका मतलब क्या है कि भाई रेटिना क्या करेगा, सिग्नल लेके जाएगा किसके पास, ब्रेन के पास, और वहां पे जो इमेज फॉर्मेशन हुआ है वो ब्रेन हमको बताएगा और बहुत बेहतरीन तरीके से बताएगा। ओके, तो अगर, अगर कहीं पे मेरे को मायोपिया है तो मायोपिया के लिए हम लोग को कौन सा लेंस यूज करना है, हमको यूज करना है बाय कॉनकेव। कौन सा यूज करना है, बाय कॉनकेव। ओके, क्योंकि बाय कॉनकेव क्या होता है, डाइवर्जिंग होता है। तो पहले वो डाइवर्ज होता है, डाइवर्ज होने के बाद वो किसके पास जाता है, वो मेरी आंखों में जो नेचुरल लेंस है उसके पास जाता है, और वो नेचुरल लेंस वापस उसको कन्वर्ज करके कहां पे इमेज फॉर्म कराता है, वो फॉर्म कराता है रेटिना पे, और उसकी वजह से मुझे इमेज दिख पाता है। क्लियर, बात समझ में आ गया? ओके, तो अगर मायोपिया आया तो तुमको क्या बताना है भाई, सबसे पहले डिफेक्ट क्या होता है, दूर का नहीं दिखता, पास का दिखता है, यस और नो। ओके, क्यों नहीं दिखता, क्योंकि दूर से जो लाइट आती है वो कहां पे फॉर्म होती है, वो इमेज रेटिना से पहले ही फॉर्म हो जाती है, यस और नो। अब क्या होगा भाई, जब रेटिना से पहले ही फॉर्म हो जाएगी तो उसको करेक्ट करने के लिए हम लोग क्या यूज करेंगे, उसको करेक्ट करने के लिए हम लोग यूज करेंगे that is biconcave lens. Okay, biconcave lens जैसे ही हम लोग यूज करेंगे तो जो इमेज फॉर्मेशन है वो कहां पे होना चालू हो जाएगा, वो रेटिना पे होना चालू हो जाएगा, और उस तरह तुमको बेहतरीन इमेज फॉर्मेशन मिल जाएगा। क्लियर, बात समझ में आ गई एवरीवन, पक्का समझ में आया मायोपिया क्या होता है? चलो बहुत बढ़िया। नेक्स्ट, नेक्स्ट कहानी हम लोग देखेंगे हाइपरमेट्रोपिया। ओके, देखो हाइपरमेट्रोपिया मतलब क्या, मतलब far sightedness. Okay, far, far मतलब भाई दूर का दिखेगा। ओके, दूर की कहानी उसके लिए क्लियर है, उसको पास का नहीं दिख रहा। ओके, उसको पास का नहीं दिख रहा। ओके, डोंट कंफ्यूज। देखो यहां पे लिखा है फार साइडनेस, ओके मतलब फार का दिखेगा बट उसको पास का नहीं दिखेगा। तो जब पास का नहीं दिखेगा तो यहां पे प्रॉब्लम क्या हो रहा है देखो जरा। तो मान लो कि मेरी ऑब्जेक्ट कोई पास में है, यहां पे देखो एकदम पास में ऑब्जेक्ट है, यहां से रे गई और वो कन्वर्ज हो जाएगी, बट जब वो कन्वर्ज होगी ना तो वो रेटिना के बिहाइंड मतलब रेटिना के पीछे इंटरसेक्ट होगी, मतलब यहां पे इमेज फॉर्म करेगी। अब ऑब्वियसली रेटिना के पीछे इमेज फॉर्म करेगी तो रेटिना को तो पता नहीं चलेगा ना, तो रेटिना को पता नहीं चलेगा मतलब ब्रेन को पता नहीं चलेगा, ब्रेन को पता चलेगा नहीं, ब्रेन को अगर नहीं पता चलेगा तो मुझे पता नहीं चलेगा, यस और नो। तो इसके लिए क्या होता है, इसके लिए क्या होता है, यहां पे हम लोग यूज करते हैं बाय कॉन्वेक्स लेंस। क्या यूज करते हैं, बाय कॉन्वेक्स लेंस। ओके, अब ये बाय कॉन्वेक्स लेंस हम लोग ने यूज किया, बराबर। अब बाय कॉन्वेक्स लेंस में क्या होता है भाई, ये कन्वर्जिंग है, तो यहां पे क्या होता है, दो कन्वर्जिंग होता है भाई। एक तो यहां से रे आती है, कन्वर्ज होती है। अब कन्वर्ज होने के बाद वो किसके पास जाती है, वो हमारे आंख के लेंस के पास जाती है, और वहां पे भी क्या ही होता है, कन्वर्ज होता है। तो जो अब डायरेक्ट आगे जा रहा था ना, अब वो कन्वर्ज होके कहां आएगा, वो कन्वर्ज होकर रेटिना पे बनाएगा। कहां बनाएगा, रेटिना पे बनाएगा।
और यहां से वापस कन्वर्ज होके वो किसके पास जाता है, रेटिना के पास जाता है। और जैसे ही वो रेटिना के पास जाता है भाई, इमेज रेटिना पे बनता है, सिग्नल किसके पास जाता है, ब्रेन के पास जाता है। ब्रेन हमको बताता है कि बहुत बेहतरीन तरीके से इमेज फॉर्मेशन हो गया है। ओके क्लियर, बात समझ आ गई? क्या हुआ, हाइपरमेट्रोपिया और फार साइडनेस का मतलब क्या होता है भाई, इमेज जो फॉर्मेशन होता है वो रेटिना के पीछे होता है, कि उसकी वजह से क्या होता है, उसकी वजह से मेरे को दूर का तो दिखता है बट पास का नहीं दिखता। सिंस पास का नहीं दिखता, उसको करेक्ट करने के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं, हम लोग यूज करते हैं बाय कॉन्वेक्स लेंस। क्लियर? उसकी वजह से इमेज कहां पे फॉर्म होना चालू करता है, रेटिना पे फॉर्म होना चालू करता है, और इमेज फॉर्मेशन मुझे समझ में आना चालू होता है, क्लियर होना चालू होता है। बात समझ में आ गई? ओके, अब अब क्या होता है कि भाई जो थोड़े से ओल्ड एज होते हैं ना, जैसे जैसे हमारी उम्र थोड़ी सी बीतते जाती है तो हमारा जो ऑर्गन है वो फंक्शनिंग करना थोड़ा सा आ, कम कर देता है, तुमको पता होगा, यस और नो। तो उसमें क्या होता है, उसमें ना मेरे को दोनों इफेक्ट आ जाता है, मतलब भाई आ, मेरे को ना ही पास का दिख रहा है और ना ही दूर का दिख रहा है। That is called as presbyopia. क्या बोलते हैं उसको हम लोग, प्रिस्बायोपिया। जहां पे दोनों होता है भाई, फार साइडनेस और आ, क्या बोलते हैं, नियर साइडनेस। ओके, मतलब मुझे फार का भी नहीं दिखेगा और मेरे को पास का भी नहीं दिखेगा, मतलब नियर का भी नहीं दिखेगा, दोनों होगा इसके अंदर। अब यहां पे क्या होता है, जब दोनों होता है तो दोनों को करेक्ट करना है, तो दोनों को करेक्ट करने के लिए अपने को दोनों लेंस यूज करना पड़ता है। अपन यूज करते हैं कॉनकेव एंड कॉन्वेक्स, दोनों यूज करते हैं, याद रखना। ओके, जब थोड़ा सा एज हम लोग का बढ़ने लगता है, ओके, तो उसकी वजह से क्या होता है, हमारा जो आंख का जो स्ट्रेंथ होता है वो अच्छा नहीं रहता, वो थोड़ा थोड़ा डिक्रीज होते जाता है। तो उसकी वजह से हमको ना ही दूर का अच्छे से दिखता है ना ही पास का अच्छे से दिखता है। तो वो दोनों को करेक्ट करने के लिए अपने को दोनों लेंस यूज करना पड़ता है। तुम लोग ने देखा रहेगा कभी कभी किसी का देखो चश्मा ऐसा रहता है और यहां से थोड़ा ऐसा अलग रहता है चश्मा, तो यहां पे क्या होता है, ऐसा ऐसा चश्मा देखा रहेगा तुम लोग ने। तो यहां पे दोनों लेंस यूज किया है, मतलब कॉन्केव भी यूज किया है और कॉन्वेक्स लेंस भी यूज किया है। ओके, कॉन्केव और कॉन्वेक्स दोनों यूज किया है। अगर तुमको दूर का देखना है तो तुम ऐसे देखते हो और अगर तुमको पास का देखना है तो तुम ऐसे करके देखते हो, इसलिए यहां पे देखो ऐसा है, बात समझ में आ रहा है? तो यहां पे तुम्हारा कॉन्वेक्स होता है और ये तुम्हारा कॉन्केव होता है। क्लियर, बात समझ में आ गई? दूर वाला देखने के लिए कॉन्केव, पास वाला देखने के लिए कॉन्वेक्स। ओके, जहां पे दोनों इफेक्ट होगा उसको हम लोग क्या बोलेंगे, उसको बोलेंगे हम लोग प्रिस्बायोपिया। उसको कैसे सुधारते हैं, उसको सुधारते हैं दोनों लेंस लगा के, कॉन्केव लेंस लगा के और कॉन्वेक्स लेंस लगा के। क्लियर, बात समझ में आ गई? क्यों प्रोड्यूस होता है ये भाई, ये कैसा होता है, ओल्ड एज की वजह से होता है। जैसे जैसे हमारा उम्र ढलते जाता है वैसे वैसे जो इमेज फॉर्मेशन है वो रेटिना पे नहीं बनता है, वो उसकी कैपेसिटी खत्म हो जाती है। ओके, पावर ऑफ एकोमोडेशन जो होता है वो धीरे धीरे कम होने लगता है। क्लियर, बात समझ में आ गया एवरीवन, पक्का? ओके चलो बहुत बढ़िया।
नेक्स्ट जो कहानी हम लोग बात करने वाले हैं ना, वो बात करने वाले हैं यूजेस ऑफ कॉन्केव लेंस और कॉन्वेक्स लेंस, कहां कहां ये काम आती है। देखो अभी अगर हम लोग बात करें तो कॉन्केव का जस्ट अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने तुमको एक यूज बताया। देखो कौन सा यूज बताया, कहां पे इस्तेमाल होता है, जरा देखो तो स्क्रीन पे देखो और आंसर दो। कॉन्केव लेंस कहां पे इस्तेमाल हो रहा है? कॉन्केव लेंस इस्तेमाल हो रहा है जहां पे भाई क्या है, मायोपिया है, यस और नो, जहां पे नियर साइडनेस है, जिसको नियर साइडनेस है और मायोपिया है वहां पे क्या यूज होता है, कॉन्केव लेंस यूज होता है। और कॉन्वेक्स का भी हम लोग एक एग्जांपल देख लेते हैं, जिसको हाइपरमेट्रोपिया है वहां पे क्या होता है, वहां पे कौन सा लेंस यूज होता है, वहां पे यूज होता है कॉन्वेक्स लेंस। क्या यूज होता है, कॉन्वेक्स लेंस। तो एक तो यूजेस तुमको यही पता चल गया भाई, एक यूजेस तो तुमको यही पता चल गया, यस और नो। ओके, नेक्स्ट यूजेस देखते हैं हम लोग। सो, अगर नेक्स्ट यूजेस देखेंगे हम लोग तो क्या है, देखो जरा, तो जनरली यूज होता है मेडिकल इक्विपमेंट, स्कैनर और सीडी प्लेयर्स में। ओके, कॉन्केव लेंस क्या होता है, देखो क्या करता है, ये डाइवर्जिंग होता है। डाइवर्जिंग होता है मतलब ये एरिया ज्यादा कवर करेगा। सिंस ये एरिया ज्यादा कवर करता है तो ऑब्वियसली हम लोग ऐसे जगह यूज करते हैं जहां पे मेरे को ज्यादा एरिया देखना है। That is a medical equipment में काम आता है, स्कैनर में काम आता है, सीडी प्लेयर में काम आता है। ओके, नेक्स्ट हम लोग जैसे मैंने बताया कि भाई स्पेक्टिकल्स चश्मे में काम आता है, किस लिए काम आता है, to correct the near sightedness. Okay, हम लोग ने देखा इसके पहले कि भाई चश्मे में हम लोग कॉन्केव लेंस लगाते हैं, यस और नो। फिर टॉर्च के अंदर भी लगा होता है आ, ये लेंस, कॉन्केव लेंस, क्यों? क्योंकि डाइवर्ज करना है। देखो ऐसा मान लो ये तुम्हारा लाइट है और मान लो ये तुम्हारा टॉर्च है, तो अब यहां पे हम लोग क्या लगा देते हैं, यहां पे हम लोग कॉन्केव लेंस लगा देते हैं। तो क्या होता है, लाइट आके ऐसा डाइवर्ज होती है ना, बहुत जगह जाती है, मतलब इसका जो एरिया है वो एरिया बढ़ जाता है, यस और नो। यहां से जो लाइट है उसका जो एरिया है वो एरिया बढ़ जाएगा, तो ज्यादा एरिया पे लाइट गिरेगी, तो इसलिए हम लोग यहां पे कॉन्केव लेंस यूज करते हैं टॉर्च में। ओके, क्लियर बात समझ आ गई। ऐसे बहुत से एप्लीकेशन है। इसके अलावा क्या एप्लीकेशन है, ओके, इसके अलावा क्या एप्लीकेशन है ये तुम लोगों को कमेंट सेक्शन में बताओगे। ओके, मतलब और कहां कहां हम लोग कॉन्केव लेंस यूज कर सकते हैं, ये तुम्हारे लिए होमवर्क है। ओके, एटलीस्ट मुझे इसके अलावा कम से कम पांच एप्लीकेशन खुद से रिसर्च करके मुझे बताओ कि कहां कहां कॉन्केव लेंस यूज होगा। क्लियर बात समझ में आ गई एवरीवन? पक्का? चलो बहुत बढ़िया। नेक्स्ट नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे हम लोग। हम लोग क्या देखेंगे, uses of convex lens. Okay, convex lens कहां पे यूज होता है? ओके, देखो कॉन्वेक्स का सबसे खासियत यह है कि ये कन्वर्ज करता है। अब ये कन्वर्ज करता है तो ये ज्यादा करके यूज होता है ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट में। जितने भी ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट है ना उसमें ज्यादा से ज्यादा कॉन्वेक्स लेंस यूज होते हैं और बहुत कम जगह कॉन्केव लेंस यूज होते हैं। अगर हम लोग बात करें आ, सिंपल माइक्रोस्कोप हो गया, कंपाउंड माइक्रोस्कोप हो गया, टेलीस्कोप हो गया, कैमरा हो गया, प्रोजेक्टर हो गया, सब जगह क्या यूज होता है, सब जगह कॉन्वेक्स लेंस ही यूज होता है। ओके, याद रखना। अगर हम लोग बात करें सिंपल माइक्रोस्कोप, सिंपल माइक्रोस्कोप देखा रहेगा तुम लोग ने, तुम लोग के पास ये रहेगा ना घर पे मैग्नीफाइंग ग्लास रहेगा। देखो that magnifying glass is nothing but a simple microscope. भाई सिंपल माइक्रोस्कोप का मतलब क्या होता है, जहां पे सिंगल लेंस हो। अब सिंगल लेंस जहां पे यूज हो रहा है that is called simple microscope. और देखो वो इमेज बड़ा करने के लिए काम आता है, यस और no, to magnify the image. Okay, to magnify the image. Simple, simple microphone का, सिंपल माइक्रोस्कोप कहां पे काम आता है, to magnify the object. Object का जो uh, ये है, ऑब्जेक्ट नहीं इमेज, ओके, इमेज को मैग्नीफाई करने के लिए काम आता है। ओके, मतलब जो ऑब्जेक्ट है उसका जो इमेज आएगा वो मैग्नीफाइड इमेज आएगा। ओके, मैग्नीफाइड इमेज आएगा। लाइक तुम लोगों ने देखा रहेगा कि वो जो ये देखते हैं ना, हाथ देखते हैं, ओके, पाम रीडर बोलते हैं उनको, वो भी देखो यूज करते हैं, मैग्नीफाइंग ग्लास यूज करते हैं। That is nothing but a convex lens, वो भी एक कॉन्वेक्स लेंस है, यस और नो। अब उसके अलावा कहां काम में आता है, that is compound microscope. Compound microscope का मतलब क्या होता है भाई, उसके अंदर दो लेंस यूज होते हैं। ओके, अगर हम लोग कंपाउंड माइक्रोस्कोप को थोड़ा सा पढ़ने की कोशिश करें तो यहां पे दो लेंस यूज होते हैं। ओके, दो लेंस, ऐसा और ऐसा। एक होता है ऑब्जेक्टिव, जो ऑब्जेक्ट के पास होता है उसको हम लोग ऑब्जेक्टिव लेंस बोलते हैं, और जो आई के पास होता है उसको हम लोग आई पीस बोलते हैं। यहां पे मान लो मेरा आंख है, तो आंख के पास वाले लेंस को हम लोग आई पीस बोलते हैं और ऑब्जेक्ट के पास वाले लेंस को हम लोग ऑब्जेक्टिव बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ऑब्जेक्टिव बोलते हैं। ओके, और ये क्या होता है, ये बहुत छोटे मतलब माइक्रोस्कोपिक लेवल पे अगर तुमको किसी ऑब्जेक्ट को मैग्नीफाई करना है, जैसे मान लो तुमको सेल देखना है, ओके, सेल बोले तो तुम्हारा जो ये बायोलॉजी का सेल है ना वो बोल रहा हूं, अगर तुमको मसल्स देखना है, अगर तुमको जर्म्स देखना है, ओके, कोई पैरासाइट देखना है, तो ये काम आता है। तो क्या काम आता है, तुम्हारा कंपाउंड माइक्रोस्कोप काम आता है। अगर माइक्रोस्कोपिक लेवल पे किसी ऑब्जेक्ट को ऑब्जर्व करना है तो तुम लोग क्या यूज करते हो, तुम लोग यूज करते हो कंपाउंड माइक्रोस्कोप। क्या यूज करते हो, कंपाउंड माइक्रोस्कोप। और कंपाउंड माइक्रोस्कोप में यूज होता है दो lens, that is eyepiece and objective. क्या क्या यूज होता है, आईपीस एंड ऑब्जेक्टिव। क्लियर, बात समझ में आ गया। नेक्स्ट टेलीस्कोप की अगर हम लोग बात करें तो जनरली दो तरह के टेलीस्कोप होते हैं, एक होता है रिफ्रैक्टिंग टेलीस्कोप और एक होता है रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप। तो जो रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप होता है ना उसके अंदर तो हम लोग मिरर यूज करते हैं। अगर हम लोग बात करें तो दो तरह का टेलीस्कोप है, that is refracting और एक होता है रिफ्लेक्टिंग। तो जो रिफ्लेक्टिंग होता है ना उसके अंदर तो हम लोग मिरर यूज करते हैं, यहां पे तो हम लोग मिरर यूज कर रहे हैं, तो इसको तो हटा ही दो। रिफ्लेक्टिंग वाला काम तो अपने को यहां पे कॉन्केव कॉन्वेक्स लेंस में काम नहीं आता क्योंकि यहां पे हम लोग मिरर यूज करते हैं। जो रिफ्रैक्टिंग होता है ना वहां पे हम लोग यूज करते हैं लेंस। ओके, अब क्या करता है भाई, ये जो लॉन्ग डिस्टेंस ऑब्जेक्ट है ना, जैसे मान लो कि मेरे को अगर मार्स को ये करना है, मून को ऑब्जर्व करना है, अगर मेरे को जुपिटर को ऑब्जर्व करना है, तो हम लोग टेलीस्कोप यूज करते हैं, यस और नो। एंड वो टेलीस्कोप क्या करता है, उस ऑब्जेक्ट को पास ला देता है। ओके, उस ऑब्जेक्ट को क्या करता है, पास ला देता है, तो उसकी वजह से क्या होता है, वो ऑब्जेक्ट मुझे बड़ा अपीयर होता है। ओके, मतलब वो मैग्नीफाइंग करने के लिए ही काम आ रहा है। क्लियर, बात समझ में आया? ओके, तो ये टेलीस्कोप में जनरल यूज होता है। कौन से टेलीस्कोप में? रिफ्रैक्टिंग टेलीस्कोप में, रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप में नहीं, क्योंकि रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप में क्या यूज होता है? मिरर यूज होता है। क्लियर, बात समझ में आ रहा है? ओके, तो तुम लोग को एक होमवर्क है कि भाई इंडिया में कौन से जगह सबसे बड़ा रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप फिलहाल प्रेजेंट है। ओके, तुम लोग सर्च करो और कमेंट सेक्शन में ये आंसर मेरे को दे देना। ओके, मैं वेट करूंगा, याद रखना। नेक्स्ट, कैमरा में यूज होता है, प्रोजेक्टर्स में यूज होता है। ओके, तुम लोग ने देखा रहेगा प्रोजेक्टर्स को यूज कर रहे हैं, फिर हम, हम लोग जिस कैमरे से रिकॉर्ड कर रहे हैं उस कैमरे में भी कॉन्वेक्स लेंस यूज है। ओके, बहुत जगह कॉन्वेक्स लेंस यूज होता है। सेम इसके पहले हम लोग ने देखा आई डिफेक्ट, भाई यहां पे भी आ, ये यूज हुआ है, देखो कॉन्वेक्स लेंस यूज हुआ है। मतलब अगर हाइपरमेट्रोपिया को अगर तुमको करेक्ट करना है तो हाइपरमेट्रोपिया को करेक्ट करने के लिए क्या यूज करना पड़ेगा? कॉन्वेक्स लेंस यूज करना पड़ेगा, बराबर। तो चश्मे में भी यूज होता है ये चीज। क्लियर, बात समझ में आ गई everyone? Clear with uses of convex lens, clear with uses of concave lens, पक्का? Okay, so finally we have completed the topic. हम लोग ने यहाँ पे जो लेंस वाला पार्ट है वो बहुत बेहतरीन तरीके से कंप्लीट कर दिया, हम लोग ने न्यूमेरिकल कर लिया। ओके, अब तुम्हारा काम क्या है? तुम्हारा काम है भाई फटाफट अपना नोट्स रेडी करना और फटाफट पढ़ाई चालू कर देना, याद रखना। Okay, I will always suggest कि भाई तुम लोग अपना नोट्स खुद बनाओ, तुमको खुद को समझ में आएगा कि कैसे नोट्स बनाते हैं। तुमको आगे जाने मतलब जब तुम इलेवेंथ और ट्वेल्थ में जाओगे ना, तुमको ये चीज बहुत काम आने वाली है। ओके, ये चीज का मैं तुमको गारंटी देता हूं, पक्का। बात समझ में आ गई? चलो, तो अगर वीडियो यहां तक देखा है तो क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है। अगर चैनल पे फर्स्ट टाइम हो तो क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ओके, अगर कुछ डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ लो, या फिर मुझे Instagram पे डीएम कर दो, मैंने ऑलरेडी आईडी दिया हुआ है। ओके, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, समझ आ गया। और फटाफट जाके ऐप ऑलरेडी आ गया है, उस पर क्विज रोज आ रहे हैं। ओके, तो फटाफट जाओ, ऐप डाउनलोड करो और दोस्तों को बताओ, शेयर करो। ओके, और बहुत सारा बहुत सारा रिव्यू जाओ प्ले स्टोर पे रिव्यू करो। ओके, ऐप्स को रिव्यू करना जरूरी है, तो रिव्यू करो क्या तुमको अच्छा लगा। अगर कुछ देखो ऐसा नहीं है कि सिर्फ अच्छा, अगर कुछ बुरा भी लगा, अगर कुछ बेसिक चीजें नहीं भी पसंद आ रही है तो तुम लोग बता सकते हो, उस चीज को अपग्रेड किया जाएगा क्योंकि वो तुम्हारे लिए है। ओके, तो उसमें टेंशन लेने वाली बात नहीं है। बात समझ में आ गया एवरीवन? चलो, सो आज का वीडियो हम लोग यहीं पे एंड करते हैं। आज के लिए बस इतना ही। That's it for today, thank you so much.